और प्रैक्टिकल आपकी रियल नॉलेज ही होती है। बुक्स में तो क्या ही लिखा हुआ है, प्रैक्टिकल आपकी रियल नॉलेज होती है। समझ में आता है? So that depends upon you. हाँ, तुम कह सकते हो I am a mad teacher, पागल टीचर हूँ मैं, बट सच्चाई तो यही है, ठीक है। आप जाके पूछो एक बार, पवन बेटा घर पे तो अपने पापा को भी ऐसे ही बोलता है क्या? हैं पागल पापा, तुम्हारे को कोई अलग बात बता दो तो तुम्हें पागल लगने लगता है इंसान। और मुझे ये समझ नहीं आती, पवन क्या नाम है तेरा, ये पवन, तेरे घर पे तेरे पापा यही सिखाते हैं क्या? तेरे घर पे तेरे पापा यही सिखाते हैं कि जाके दूसरों के चैटों में तू मुझे जानता है? नहीं जानता होगा ना। बिना जाने, बिना जाने तू किसी को कुछ भी लिख दे रहा है। और इससे पता है क्या पता लगता है कि बिना जाने तो किसी को कुछ भी लिख दे रहा है, तो पता लगता है कि तुम, तेरी अपब्रिंगिंग कैसे हुई है, तुझे घर पे पाला कैसे गया है। अगर तू ऐसे करता रहा ना तो एक दिन जूते पड़ेंगे संसार में। समझ में आ रहा है? अभी तो चैट में कोई मार नहीं सकता, समझ में आ रहा है? इसलिए तमीज से बात कर बेटा, ये तेरा घर नहीं है, समझ में आ गया? ये तेरा घर नहीं है। और थोड़ी बहुत तो तमीज़ दिखाओ जिसे समझ में आए कि तुम्हारे पापा ने तुम्हें कुछ अच्छी शिक्षा दी है। हम्म, और ये इतना बदतमीज़ है, मतलब देख लो, पापा ने ही सिखाया है। वेरी गुड बेटा, सही बात है। ऐसे ऐसे लोग भी हैं देखो। अब सॉरी बोल रहा है बेटा, नहीं कहना है किसी को भी। तुम चाहे, मैं एक बात बोलता हूँ, मतलब मैं, मेरा पर्सनल बिलीव है, सॉरी कह रहा है अच्छी बात है, बट पहले ही नहीं लिखना चाहिए था। और दूसरा मेरा पर्सनल बिलीव ये है, बेटा छोड़ देते हैं, लेकिन अब, अब तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें सिखाया होगा, तुम भूल गए होगे, अगर नहीं सिखाया तो मुझे तो सिखाना पड़ेगा ना, क्योंकि मैं भी तुम्हारा, मैं तो तुम्हारा दूसरा पेरेंट हूँ। मानते हो ना मुझे दूसरा पेरेंट, येस और नो? कौन कौन मुझे दूसरा पेरेंट मान, मान, मानता है? मैं छोड़ तो नहीं सकता हूँ, हमारे भाभी बच्चे ऐसा तो नहीं करेंगे। तो अगर तुम मुझे दूसरा पेरेंट मानते हो तो मैं तुम्हें एक, एक सलाह देता हूँ। मतलब थोड़े दिन पहले भी कुछ हो गया था, तो टीचर मतलब ठीक है कुछ हुआ उसमें, बच्चों को इतना टीचर से नहीं उलझना है, मतलब मेरा पर्सनल बिलीव है। ठीक है, आप सही हो गलत में सही को चुनो, गलत को कुछ मत कहो, क्योंकि तुम इतने बड़े नहीं हो।